डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्षन का नेक रास्ते बंद किये हैं। लेकिन ये भी सच है कि करप्षन के खिलाब लड़ाई दिनों दिन कठीन हो रही है। राजनेतिक स्वार्थ के लिए जब करप्षन का महिमामनन सुरू हो जाए और इसमें निरलज्जता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्षन को बहुत ताकत मिल जाती है। इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिये सरकार का बहुत जादा जोर हर तरह के करप्षन को जड़ से उखाड फैंकने का होगा। भाई और बहनों भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है। सेवा भाव से बड़ी राजनीती कोई नहीं हो सकती। इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है। भाजपा का कार करता, जन अकांख्षाओ, जन भावनाओ, और जन अपेक्षाओं का प्रतनीदित्व करता है। और यह हम कभी भोल नहीं सकते हैं। जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम निरंतर संबाद करते रहे। साथ्यों, कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या विशेक की तीन सो पचासवी वर्षगाट बनाएगा। उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेणा है कि देव पत पर अड़ी कैसे रहा जाता है। अपने धेव पत में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे। हम पूरी निस्टा से पूरी मांदारी से देश की सेवा करते रहे। हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए। हम सभी मिलकर देश के लिए काम करें। हम देश हित को सरव परी रखें। तबी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे। हमारा सम्विधान हमारी गाइडिंग लाइट है। इसी साल हमारे सम्विधान के 55 वर्ष पूरे होने जा रहे है। केंद्र की NDIA सरकार सभी राज्यों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों नहों मिलकर काम करेंगी। बिच्सित भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे। जम कर महनत करेंगे। हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है। ये राश्त नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है। बिच्सित भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है। भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है। छे दसक के बाद देश के मतदाताओं ने एक नया इतिहास रचा है। छे दसक बाद किसी गढ़बंदन को एंडिये को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का अउसर दिया है। जनता जनादन के साथ विश्वास का ये अटूत रिस्ता ये लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ती है। आपका आशिरवाद नए उत्सा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है। झाल